हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। उम्मीद है ज़बरदस्त जिंदाबाद होंगे। दोस्तों, सामान्य हिंदी से एक और उपयोगी वीडियो। आप लोगों को पता है कि हम अपने खुद के नोट्स से, हैंड राइटिंग के नोट्स से आप लोगों को सामान्य हिंदी कवर करा रहे हैं। तो ये नोट्स आपके लिए इम्पोर्टेंट साबित होंगे जब आप लोग यूपी पुलिस का एग्ज़ाम या किसी और एग्ज़ाम को देख रहे आएंगे। तो टॉपिक है आज का छंद। मैं सबसे पहले छंद के बारे में आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा कि छंद कहते किसे हैं या छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। देखिए, सबसे पहले आप लोग ये की पॉइंट जानिए जो यहाँ घेरे में रखे हुए हैं। छंद की प्रथम चर्चा कहाँ पर हुई थी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो छंद की प्रथम चर्चा ऋग्वेद में हुई थी। अच्छा, छंद का सबसे पहले निरूपण किसने किया था? तो पिंगलाचार्य ने सबसे पहले छंद का निरूपण किया था, याद रखो। और छंद को पिंगल शास्त्र के नाम से भी जाना जाता है। आपसे पूछेगा पिंगल शास्त्र किसे कहा जाता है? छंद को कहा जाता है दोस्तों। छंद शब्द संस्कृत के छद धातु, छंद धातु में अस्नु प्रत्यय लगाने से बना हुआ है। तो आपसे पूछेगा किस धातु में? छद धातु में अस्नु प्रत्यय लगाने से बना हुआ है छंद। अच्छा, छंद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है दोस्त? इसका मतलब होता है प्रसन्न करना, आकांक्षा करना, अक्षर संख्या का परिणाम करना, है ना। छंद अक्षर ही तो काउंट करते हो या फिर वर्ण ही तो काउंट करते हो इसमें, तो अक्षर संख्या का परिणाम करना यही छंद कहलाता है। आकांक्षा करना, प्रसन्न करना, ये छंद के शाब्दिक अर्थों में दोस्त आता है। आगे छंद का शाब्दिक तौर पर जो अर्थ होता है, छंद का या छंद शब्द का शाब्दिक तौर पर जो अर्थ होता है वो होता है आच्छादित करने वाला, अर्थात आनंद देने वाला, है ना। तो छंद क्या करता है? आनंद देता है, याद रखना। आगे नोट पॉइंट है, अक्षर, अक्षर संख्या एवं क्रम, मात्रा गणना, यति गति, चरण तुक आदि से संबंधित विशिष्ट नियम से नियोजित पद्य रचना छंद कहलाती है। एक और इंपॉर्टेंट लाइन, अक्षर, अक्षर संख्या एवं क्रम, है ना, मात्रा गणना, यति गति, चरण तुक आदि से संबंधित विशिष्ट नियम से नियोजित रचना जो होती है पद्य में, वो क्या कहलाती है? छंद कहलाती है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखना। छंद के अव्यय अर्थात भाग कौन कौन से होते हैं? छंद के भाग कौन कौन से होते हैं दोस्तों? तो पहला भाग यति। यति का मतलब होता है ठहरना, है ना। जैसे कि ठहरा, तारे डूबे, ये देखो ठहराव, तम टल गया, ये भी ठहराव, छा गई व्योम लाली, ये भी ठहराव। तो छंद का मतलब ही ठहराव या यति का मतलब ही ठहरने से होता है, है ना। छंद का मतलब तो आनंद करने से होता है, लेकिन यति का मतलब ठहरने से होता है दोस्तों। अगला पॉइंट है गति। गति का मतलब आप लोग लय में हो किसी में, तो गति का मतलब लय या प्रवाह बोल सकते हैं दोस्त। जैसे मधुर मधुर मेरे दीपक जल, है ना, या जलें, तो ये बिल्कुल गति बनी है, गति, गति का मतलब लय है। आगे बढ़ते हैं। तुक और तुकांत, तुकांत यानी अंत, तो छंद के चरण की अंतिम ध्वनियों का जो मेल होता है, चरण के चरणों की या छंद के चरणों की अंतिम ध्वनियां जहां मिलती हैं वो तुकांत कहलाता है या फिर तुक कहलाता है, याद रखना। आगे अतुकांत के बारे में समझिए कि अतुकांत क्या है। जिन छंद के चरणों की अंतिम ध्वनियां नहीं मिलती उसे अतुकांत नाम देते हैं दोस्तों। जैसे ऊधो मन नाही दस बीस, एक एक छुओ तो सो गयो श्याम संग को अराधे ईस। तो मतलब यहाँ अंतिम जो ध्वनियां हैं वो आपस में मैच नहीं कर रही हैं, याद रखो। आगे चरण, छंद की पंक्ति को चरण कहते हैं, इसे पाद भी कहा जाता है, याद रखना। चरण के साथ साथ इसे पाद भी कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यूपीएसआई में क्वेश्चन यहीं से पूछे गए थे गण से कि भाई जो गण होता है ये समूह होता है, ये तीन वर्णों का एक समूह होता है। तो गण में कितने वर्ण होते हैं? तीन। जैसे कि नगण, भगण, ये नाम सुना होगा आपने, नगण, भगण, सगण, ये टाइप से, ठीक है ना। अच्छा, तो तीन वर्णों का जो समूह होता है गण कहलाता है। इनकी संख्या आठ होती है। तो गणों की संख्या कितनी? आठ, है ना। याद रखो, यमाता राजभानस लगा, ये एक सूत्र प्रचलित है, ये एक सूत्र प्रचलित है, ये इंपॉर्टेंट है, यमाता राजभानस लगा, है ना। इसी में छुपे हुए हैं, इसी में आठ के आठ छुपे हुए हैं। और यहाँ तक आठ हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये ले और जो गा बचे हुए हैं अंतिम, इनके लिए देखो, ये ले और गा, यह पिंगल के छंद शास्त्र का पहला सूत्र है, यमातराज भानस लगा। तो आपसे पूछेगा पिंगल के छंद शास्त्र का पहला सूत्र कौन सा है? यमातराज भानस लगा। अब ये जो दो वर्ड बचे हुए हैं अंतिम, क्योंकि आठ पहले पूरे हो गए है ना, तो ये जो अंतिम दो वर्ड हैं ले और गए, इस हिसाब से यदि देखें तो छंद शास्त्र में इन्हें दस अक्षर नाम दिया गया है, दस अक्षर, क्योंकि आठ तो ये हो गए, दो और ये हो गए, दस हो गए ना। तो छंद शास्त्र में इन्हें दस अक्षर बोला गया, किस किस को? ले और गए को, जो अंतिम दो वर्ण बच रहे हैं इनको, ठीक है ना। चलो मैं आप लोगों को एक चीज़ और यही सिखाने की कोशिश करूंगा, जैसे कि ये से होता है ये गण, यगण, इसके अंतर्गत आता क्या है, कितनी मात्राएं आती हैं, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ। जब भी आप लोगों को इसकी वैल्यू निकालनी है तो अगले दो वाले इसके साथ जोड़ दो, जैसे कि यमाता, यमाता, अब इसकी वैल्यू निकालनी है माँ की, तो माता रा, तो अगला पॉइंट माता रा आ जाएगा, मगण के साथ माता रा आ जाएगा। चलिए मैंने इनका रूप आगे बिल्कुल बढ़िया तरीके से सजा के रखा हुआ है।
जिस गण का स्वरूप जानना हो, भी गण का स्वरूप कैसा है, तो उसके साथ आगे वाले दो अक्षर ले लेते हैं, लेंगे आगे। यगण का स्वरूप जानना है तो ये माता, मैंने आपको बताया था यमाता ले लो, है ना, यमाता, तब यमाता होगा। और यमाता में एक मात्रा, ये में दो मात्रा, माँ आ के लिए और ता के लिए भी दो मात्रा होंगी, संकेत चिन्ह ये हो जाएगा यमाता का, है ना। उपरोक्त को अच्छे से हम लोग समझ के चल रहे हैं, नीचे मैंने डिफाइन कर रखा, देखो यहाँ देखो मैंने लिख रखा है यमाता राज भानस लगा, ये तो दस अक्षर हैं, तो ये ये से बना यगण, है ना। यहाँ गण का नाम है, यहाँ सूत्र संकेत है, संकेत चिन्ह है, उदाहरण है, मात्रा है। आपसे पूछेगा विधाता, विधाता गण के किस स्वरूप की ओर सूचित करता है या फिर इशारा करता है, तो विधाता किसकी ओर इशारा करता है? देखिए सबसे पहले तो विधाता जाएगा यगण में, क्यों? क्योंकि यगण से ही बना हुआ है क्या, या माता, दो मात्रा आगे लेने के लिए कहा है मैंने, तो दो मात्रा, ये में एक मात्रा है माँ, यानी कि दो मात्रा, ता के लिए भी दो मात्रा, ठीक है ना, इसके लिए भी दो मात्रा हो गई। अब विधाता, विधाता पनामा, अब विधाता का आप लोग रुख मतलब रुख तोड़ के देखो, वी के लिए एक मात्रा, धा के लिए दो मात्रा, ता के लिए दो मात्रा, कर रहा है ना इस रूल को फॉलो, संकेत चिन्ह को फॉलो, हाँ, तो ये यगण के स्वरूप में जा रहा है क्योंकि यगण से यमाता बना हुआ है। मगण, अब मगण यानी कि माँ, मैं से शुरू होगी, है ना, तो माँ तारा, अगले दो लेटर लो, माता रा, यानी कि माँ के लिए दो मात्रा, ता के लिए दो मात्रा, रा के लिए दो मात्रा, ठीक है ना, माता रा, दो दो मात्रा आ गई इनके लिए। अब जिसमें छह मात्रा होंगी वो मगण के स्वरूप को फॉलो करेगा, ठीक है ना, छह मात्रा हैं इसमें, देखो शुरुआत में दो मात्रा, दा के लिए दो मात्रा, दा के लिए दो मात्रा, जी के लिए दो मात्रा, क्योंकि बड़ी जी है। दीवाना, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए दो मात्रा। जमाता, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए दो मात्रा, दो दो मात्रा आ गई। अब जब दो दो मात्रा आ रही हैं तो ये मगण के स्वरूप को फॉलो कर रहा है और मद मगन से बना हुआ है माता रा, ठीक है ना, इसलिए याद करा रहा हूँ। अब माता रा, माँ का काम खत्म, या का काम खत्म, ता, ता के साथ में कौन कौन से अगले दो ले लो, ता रा ज, तो क्या बनेगा ता राज, और तय से क्या बनेगा तगण, तो इनका क्रम आ जाता है यगण मगण तगण, ये क्रम, इसीलिए याद रखना ये चीज़, यहाँ से क्रम बनेगा इनका, यगण मगण तगण रगण जगण भगण नगण और सगण, ये ऊपर जो वैल्यू दे रखी है, ठीक है ना, तो इनके हिसाब से आप लोगों को चलना होगा। अच्छा जी, चलो तगड़ का ले लेते हैं। तगड़ के साथ आया था ताराज, ताराज यानी कि इसके लिए दो मात्रा आएंगी, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए एक मात्रा। तो ऐसा जिसमें पांच मात्रा और शुरुआत इस हिसाब से हो रही होगी, दो दो एक के हिसाब से, बाजार दो दो एक दो दो एक, तो ये तगड़ के स्वरूप को फॉलो करेगा। ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि ये किसके स्वरूप को फॉलो करते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तगड़ के बाद में रगड़ आ गया, रे गे ण, रगड़ के साथ क्या चलेगा, राजभा। कैसे चला राजभा, मैं ऊपर जाके बताता हूँ आप लोगों को, है ना। चलो बहुत बढ़िया। तो देखो ये आया था तगण के साथ या रा के साथ, रगण के साथ, राज भा, अगले दो लेटर आते हैं, अगले दो लेटर सीख गए आप, ठीक है ना। तो रगड़ के साथ राजभा, राजभा में यानी कि पहले दो मात्रा आएंगी, जय के लिए एक मात्रा, भा के लिए दो मात्रा। जैसे कि जागना, जागना, ये दो मात्रा, ये एक मात्रा, ये दो मात्रा। तो जब दो मात्रा शुरू में आए, एक मात्रा बीच में आए और दो मात्रा बाद में आए, तो वो रगण के स्वरूप को फॉलो करेगा। रगण के बाद में आएगा जगण, जगण के में बनेगा जबान। कैसे बनेगा जबान मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। <clears throat> ये रहा जगण, जैसे जय भय आ न, क्या बना? जबान, जबान बना। अगले दो लेटर लेते हैं, अगला जबान हो गया क्लियर। भा से भय आ न से भानस आएगा, न से ले आएगा, इस प्रकार से बनते हुए दिखाई देंगे ये, ठीक ना। सलगा आएगा लास्ट में। तो जगण हो गया। भगण देखो, भगण मतलब भानस, भानस है ना, या जगण, जगण मतलब जबान। तो देखो जबान में एक मात्रा, दो मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, दो मात्रा, एक मात्रा। अब सामान देख लो, सामान में स के लिए एक मात्रा आएगी, माँ के लिए दो मात्रा और न के लिए भी एक मात्रा आएगी। शिकार, शिकार में देख लो, इसके लिए एक मात्रा, इसके लिए दो मात्रा, इसके लिए एक मात्रा। जब एक दो एक का फेर बनेगा, चार मात्रा होंगी टोटल, तो तब जगण। भगण में देख लो, भगण से बना था भानस, भानस मतलब पहले दो मात्रा भा के लिए, न के लिए एक मात्रा, स के लिए एक मात्रा। जैसे कि सावन, दो मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, दो मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, ठीक है। नस्ल है ना, नगण, नगण के लिए क्या बना था? नस्ल, यानी एक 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 मात्रा, जैसे कि एक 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 मात्रा। तो नरक फॉलो करता है नगण के स्वरूप को, याद रखो। ये यहाँ पे सगण है, सगण यानी कि एक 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 मात्रा आएगी, या फिर ण के लिए दो मात्रा आएगी, सगण, ये मात्रा यहाँ से नहीं काउंट होती, यहाँ से होती है एक एक दो, तो एक एक दो। जैसे कि सलमा, एक, ल के लिए एक मात्रा और माँ के लिए दो मात्रा, है ना, ठीक है ना। याद रखना गहना, गहना आएगा ये गहना, एक एक दो मात्रा। क्लियर हो गया इसी ये चीज़। तो ये किसके स्वरूप को फॉलो करता है, ये इंपॉर्टेंट है। एक गण तीन वर्ण के मेल से बना हुआ होता है, आठ है टोटल संख्या, और जो बचे हुए दो हैं वो दस अक्षर में जाते हैं। देखिए आठ गणों में से चार गण, ध्यान से देखना इस पॉइंट को, आठ गणों में से चार जो गण हैं वो यगण, मगण, भगण और नगण, ये शुभ माने जाते हैं, है ना। यगण, मगण, भगण, नगण ये शुभ, तथा तगण, रगण, जगण, सगण ये अशुभ माने जाते हैं दोस्त। आगे स्वर या स्वर युक्त व्यंजन वर्ण कहलाता है। आपसे पूछेगा वर्ण, तो आप लोग कह सकते हैं स्वर या स्वर से जो मिलकर बनता है वो वर्ण कहलाता है। <clears throat> वर्ण कितने हैं? दो, एक स्वर एक व्यंजन, याद रखो। उच्चारण काल अवधि, इसे समझिए, उच्चारण काल अवधि क्या है। उच्चारण काल अवधि, काल का मतलब होता है समय, यानी उच्चारण में लगने वाला समय। उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है दोस्त? हिंदी में मात्रा कहलाता है। और जितने भी स्वर हैं आपके ग्यारह तेरह है ना, ग्यारह स्वर हैं आपके, उनकी क्या बनती हैं? मात्राएं बनती हैं, याद रखना है। मात्रा कहाँ से आती है? स्वरों की मात्राएं बनती हैं। देखो लघु स्वर, लघु स्वर जिनके लिए हम एक मात्रा काउंट करते हैं, ए ई उ ऋषि, एक मात्रा। गुरु स्वर जिसके लिए हम लोग प्रतीक चिन्ह ये लगाते हैं और लघु स्वर के लिए ये प्रतीक चिन्ह इस्तेमाल करते हैं। गुरु मात्रा कौन सी है? आ, इसके लिए जहाँ भी दिखेगा दो मात्रा। ई के लिए बड़ी के लिए दो मात्रा काउंट करेंगे छंद में, बड़े ऊ के लिए दो मात्रा, ए पे एड़ी, इसके लिए ऐनक के लिए औरत औखली दो मात्रा, है ना। टॉफी वाला अगर कहीं ये कंडीशन बनती है मिली हुई तो दो मात्रा, ठीक है ना। अंक की बिंदी दो मात्रा, है ना। विसर्ग वाली बिंदी दो मात्रा, ये दो दो मात्रा काउंट करेंगे जो यहाँ पे आप लोगों को स्वर दिखाई दे रहे हैं नीचे, ठीक है ना। अगर किसी की जैसे कि अंक की बिंदी दिखाई देती है मैं मैं इसके पीछे, तो इसके लिए दो मात्रा काउंट करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए मैं थोड़ा सा यहाँ आपको लोगों को नियम सिखाने की और कोशिश करता हूँ कि इसके लिए क्या करना है। देखिए गुरु मात्रा यानी एक से अधिक मात्रा वाले वर्ण गुरु होते हैं जिसमें एक से ज़्यादा हो, जैसे कि आप लोगों को मैंने दिखाया था अभी दो दो मात्रा वाले थे। अच्छा, इन्हें इस सिंबल एस टाइप सिंबल से हम लोग संकेत करते हैं, याद रखना। चलो जी बहुत बढ़िया। जो संयुक्त वर्ण हैं, आपको छत्रक दिखे, त्रिशूल दिखे, ज्ञानी दिखे, श्रेयस्राव दिखे, इसके लिए आपको करना क्या है दोस्त? तो इसके लिए आप लोगों को मात्र क्या करना है, तो ये एक मात्रा काउंट करनी है। एक मात्रा क्यों? क्योंकि कुछ छत्रक इस टाइप से लिखा जाएगा, इस टाइप से, और हमने पढ़ा है कि आधे अक्षर के लिए कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए षटकोण के लिए एक ही मात्रा बचेगी। त्रय त्रिशूल कैसे टूटता है? आधा त्रय प्लस र, यानी आधे अक्षर के लिए कोई मात्रा नहीं होती जब शुरू में आता है, र के लिए एक मात्रा होगी। तो याद रखना जब भी छत्रक त्रिशूल ज्ञानी श्रेयसाब, और ये भी आप लोगों को देखने के लिए मिले जो आधे the plus य के मेल से बना हुआ जो विद्युत में इस्तेमाल होता है, तो इसके लिए भी एक ही मात्रा दोस्त आपको काउंट करनी है। एक मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा और एक मात्रा, एक एक मात्रा लेनी है, ठीक है ना। गुरु में भी आप लोग देख लो एक एक मात्रा है। चारू, है ना, तो ये वाला ऊ किसी के साथ लगा हुआ मिलता है, घुंडी वाला मिलता है, तो इसके लिए दो मात्रा आप लोग यूज़ कर सकते हो दोस्त, ठीक है भैया। चलो, जिसमें विसर्ग लगा हुआ होता है उसके लिए आप लोगों को दो मात्रा काउंट करनी होती है। और ये छत्रक त्रिशूल ज्ञानी और ये श्रेयस्राव के साथ साथ में ये जो विद्युत वाला विद्युत वाला जो ध्येय है, ये भी अगर आपको मिलता है तो एक ही मात्रा लेना आप लोग इनके लिए। जैसे कि विसर्ग युक्त, किसी में विसर्ग लगा हुआ है, है ना, जैसे कि प्रात है, ये तो आ बन गया, आ बन गया, दो मात्रा की ओर इशारा गया। तय, इसके साथ विसर्ग जुड़ रहा है तो ये कितनी मात्रा देगा? दो। देखिए आ के लिए मैंने यही बताया था आप लोगों को कि कहीं भी आ की मात्रा मिलती है, आ की मात्रा मिलती है दो लेंगे हम मात्रा। बड़ी ई की मात्रा किसी पर मिलती है तो उसके लिए दो मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा मिलती है तो दो मात्रा लेंगे उसके लिए भी। एक ही मात्रा यानी एक मात्रा किसी के ऊपर दिखाई देती है तो भी उसके लिए हम दो ही मात्रा काउंट करेंगे। अगर किसी के ऊपर हमें दो मात्रा दिखाई देती है तो भी हम दो मात्रा ही लेंगे। अगर किसी के ऊपर हमें ऐसा गोला मिलता है तो वो भी दो मात्रा हम लोग लेंगे।
अगर किसी के साइड में हमें ये मात्रा मिलती है दो वाली, ये भी दो मात्रा लेंगे, है ना। अगर किसी के हम पे टॉफ़ी लिखा हुआ मिलता है, कॉफ़ी लिखा हुआ मिलता है चंद्र बिंदु अर्ध चंद्र बिंदु के साथ में, तो उसके लिए भी दो मात्रा। अगर हमें किसी के पीछे बिंदी लगी हुई मिलती है, जैसे कि मैं, है ना, इस टाइप से, तो भी हम दो मात्रा ही लेंगे। अगर किसी के ऊपर चंद्र बिंदु लगा हुआ मिलता है तो उसके लिए हम एक मात्रा लेंगे, लेकिन बिंदी लगी हुई है तो दो मात्रा लेंगे। अगर किसी के पीछे विसर्ग लगा हुआ है तो भी दो मात्रा लेंगे। किसी के पीछे छोटी की मात्रा इस टाइप से तो उसके लिए एक मात्रा लेंगे। छोटे ऊ की मात्रा है तो उसके लिए हम लोग एक मात्रा लेंगे। ऋषि की मात्रा है तो उसके लिए हम एक मात्रा काउंट करेंगे। तो ये मात्राओं का आप लोगों को समझ के चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर किसी से विसर्ग जुड़ा हुआ है तो देखिए ये तो आ आ गया प्रातः, आ की मात्रा आ रही है दो मात्रा, तय के साथ में विसर्ग है इसके लिए दो मात्रा, ए, ए के लिए एक मात्रा, तय के लिए क्या लेंगे दोस्त, तय के लिए दो मात्रा लेंगे, तय के लिए दो मात्रा क्योंकि विसर्ग जुड़ा हुआ है। अब विसर्ग बीच में आया है तो इसके लिए इस वाले के पहले वाले के लिए, क्योंकि पहले वाले के लिए ही लेते हैं, जिसके साथ होता है विसर्ग उसी के लिए, तो ख के लिए भी एक मात्रा, मैं के ऊपर बिंदी है इसके लिए दो मात्रा लेंगे, याद रखो, ठीक है। बीच में आधे अक्षर से पूर्व वाले वर्ण के लिए दो मात्रा आती है। अगर बीच में आधा अक्षर आया है, जैसे नंद में आया है, नंद में, तत्व में आया है, तो इससे पहले वाले लेटर के लिए दो मात्रा काउंट करते हैं। ध्यान से देखना, ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है। आधे न से अगले वाले वर्ण के लिए दो मात्रा ले ली मैंने, ठीक है ना, और इसमें तत्व में आधा तय है तो इससे बड़े, इससे पहले वाले के लिए दो मात्रा, सत्व में दो मात्रा ले लीजिए भाई, और आधा यहाँ सत्य में देखो ये भी दो मात्रा, धर्म रम देखो ऊपर रे उड़ रही है तो उससे पहले वाले वर्ण के लिए दो मात्रा होंगी, ऊपर रे उड़ेगी तो भी दो मात्रा ही काउंट होंगी। आस्तीन में देखो आ के लिए दो मात्रा, आधा से आया है इसलिए दो मात्रा और बढ़ गई, और तीन यानी कि बड़ी के साथ आया है तो ये दो मात्रा हो गई, न के लिए एक मात्रा हो गई। कर्म में देखो इसके लिए दो मात्रा, रे उड़ रहा है ऊपर है ना, इसके लिए दो मात्रा इसलिए हुई कर्म में, और ये यहाँ पे एक मात्रा, ऊपर रे उड़ रहा है अगले वाले के लिए दो मात्रा जाएंगी, दो एक गरम। तो ध्यान से देख लेना है ना, अगर ऊपर रे उड़ा हुआ भी मिलता है तो उस वाले से पहले वाले वर्ण के लिए दो मात्रा होती है। आगे देखो, शुरू में यदि आधा अक्षर हो तो उसके लिए कोई मात्रा नहीं ली जाती है। मैंने बताया था आप लोगों को छत्रक त्रिशूल ज्ञानी पे, जैसे कि त्वचा, यहाँ आधा अक्षर शुरू में आया है इसके लिए कोई मात्रा नहीं। मयान में आधा अक्षर शुरू में आया है कोई मात्रा नहीं, वह की ही मात्रा ली है, और चा की मात्रा, चा आ द, चा आ दो मात्रा, या के लिए दो मात्रा, न के लिए एक मात्रा दोस्त आती है। आगे बढ़ते अनुस्वार के लिए कितनी मात्रा लेते हैं। अगर किसी के ऊपर बिंदी आती है तो इसके लिए दोस्त दो मात्रा काउंट करेंगे हम लोग छंद में। जैसे कि मैं, मैं के ऊपर बिंदी आई दो मात्रा, चंदन में च के ऊपर बिंदी आई दो मात्रा ली, संगम में स के ऊपर बिंदी आई दो मात्रा ली, वंश में दो मात्रा। जैसे वंश लिखो, यहाँ पे वंश इस टाइप से लिखा जाएगा। संयम के लिए एक मात्रा आएगी, और वह के ऊपर यदि बिंदी है तो दो मात्रा है, याद रखो।
अगर किसी के ऊपर चंद्र बिंदु आता है, यानी पूर्ण चंद्र बिंदु ये वाला है ना, अनुस्वार युक्त व्यंजन लघु माने जाते हैं। जैसे कि फस में तो ये फस, धस, हस, इसके लिए एक एक मात्रा लिखो, क्योंकि अगर चंद्र बिंदु है तो एक ही मात्रा काउंट करना है, धस हस, इस टाइप से एक एक मात्रा काउंट करना है। अगर बिंदी है तो दो मात्रा, और अगर ये वाला चंद्र बिंदु है तो एक मात्रा काउंट करना है। हलंत व्यंजन से पूर्व गुरु मात्रा होती है। क्या होता है दोस्त? गुरु मात्रा होती है हलंत व्यंजन से पूर्व, याद रखना, ठीक है। चलो जैसे कि राजन की बात करता हूँ तो राजन में कितनी मात्रा होंगी? रा, यहाँ दो हो जाएंगी, ये जय, इसके लिए क्यों कितनी मात्रा लूंगा? क्योंकि हलंत व्यंजन है, इससे पूर्व की मात्रा दो हो जाएंगी, दो दो, ये भी दो, ये भी दो हो जाएंगी, है ना। तो याद रखना, जैसे कि हुतभुक आया, ये एक, ये एक, है ना, ये हलंत है तो इससे आगे वाले के लिए दो मात्रा, तो हलंत व्यंजन से पूर्व गुरु मात्रा होगी, है ना। हलंत व्यंजन से पूर्व वाले के लिए दो मात्रा हो जाएंगी, पूर्व वाले के लिए दो मात्रा, पहले वाले के लिए दो मात्रा दोस्त आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगी। मात्राओं का फेर समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मात्राओं का ही इसमें खेल है, है ना। पहले हम लोग इस वीडियो में मात्रिक कवर कर लेते हैं, अगली वीडियो में वार्णिक कवर कराने की पूरी कोशिश करूंगा। छंद के भेद कितने होते हैं जरा समझो, है ना। देखिए वर्ण और मात्रा की दृष्टि से छंद के भेद होते हैं दो, एक होता है वार्णिक, एक होता है मात्रिक। लेकिन छंद के भेद, है ना, छंद के भेद कितने होते हैं? दो, एक वार्णिक एक मात्रिक। अच्छा, छंद के टोटल भेद पूछे तो कितने होते हैं? वार्णिक, मात्रिक और मुक्तक तक भी हो जाते हैं। और यूपीएसआई एग्जाम में छंद के भेदों में जब तीन उत्तर नहीं दिया गया था तो वहाँ उत्तर किया गया था दोस्त चार को, याद रखना। तो छंद के भेद में अगर तीन उत्तर नहीं होता तो अगला उत्तर चार ही जाता है दोस्त। अगला देखिए वार्णिक छंद क्या है, तो वार्णिक छंद में वर्णों की गणना होती है, वर्णों की गणना, ठीक है ना, कितने वर्ण हैं, है ना, आपकी वर्णमाला में कितने हैं, बावन वर्ण हैं, तो उन वर्णों के हिसाब से ही वार्णिक छंद तय होता है, है ना। वार्णिक छंद के भेद कितने होते हैं? तीन, जिसमें समवार्णिक छंद, अर्ध समवार्णिक छंद और विषम वार्णिक छंद। समझ के चलो, जो समवार्णिक छंद क्या होगा, देखिए उसमें बिल्कुल प्रत्येक चरण में वर्णों की संख्या लगभग समान आएगी। अर्धसम, इसमें वर्णों की संख्या आधे चरण में समान होगी, अर्ध चरण, है ना, आधे चरण में। और विषम में यानी कि हर चरण में वर्ण की संख्या भिन्न ही होगी। अब वार्णिक छंद के उदाहरण कौन कौन से? इंद्रवज्जा, उपेंद्रवज्जा, सवैया इत्यादि है, याद रखो, ठीक है ना। चलो, ये जो मात्रिक छंद है, दूसरा नंबर डालो छंद के भेद में, इसमें क्या करते हैं, मात्रा गिनते हैं, और वार्णिक छंद में वर्ण गिनते हैं हम लोग, मात्रिक में मात्रा गिनते हैं, और मात्रिक से ही आप लोगों का क्वेश्चन फंसने के पूरे चांस रहेंगे।
ये मात्रिक छंद भी दोस्त तीन ही प्रकार का होता है। एक होता है सममात्रिक जिसमें समान मात्राएं आती हैं, एक होता है अर्धसममात्रिक जिसके आधे चरण में समान मात्राएं होती हैं, एक होता है विषम मात्रिक छंद जिसके सभी चरण में अलग-अलग मात्राएं होती हैं। सबसे पहले हम लोग मात्रिक को पढ़ने की कोशिश करेंगे और नंबर डाल दो सममात्रिक, है ना, जिसमें चारों चरण, देखिए चारों चरण सममात्रिक में लगभग समान मात्रा वाले होंगे, है ना। सममात्रिक यानी कि समान मात्रा होंगी चारों चरणों में। इसे याद रखने की सममात्रिक में कौन-कौन सा आता है, इसकी एक ट्रिक भी है मेरे पास। क्या है सममात्रिक की ट्रिक, कैसे याद रखना है? चार गीत हरी, है ना, चार गीत हरी। यहाँ चार, चार से यानी कि चौपाई आएगा, रे से रोला आएगा, चौबीस मात्राएं होती हैं, गीतिका आएगा छब्बीस मात्राओं के साथ, हरी गीतिका आएगा अट्ठाईस मात्राओं के साथ। अब ये आएंगी कैसे? देखिए चौपाई का तो क्लियर है कि प्रत्येक चरण में सोलह ही मात्रा इसमें आती है। रोला में पहले ग्यारह मात्रा आएंगी, फिर बाद में तेरह मात्रा आएंगी। गीतिका में पहले चरण में चौदह मात्रा, दूसरे चरण में बारह मात्रा, फिर चौदह, फिर बारह, ऐसे आएगा। हरी गीतिका में पहले सोलह मात्रा आएंगी, फिर बारह मात्रा आएंगी, अट्ठाईस मात्रा इसमें आएंगी, छब्बीस मात्रा गीतिका में, रोला में चौबीस मात्रा, ग्यारह से शुरू होगा, तेरह पे एंड हो जाएगा। रोला और सोरठा बिल्कुल एक जैसे लगते हैं, लेकिन ऑप्शन में दोनों ही चीज़ कभी आपको एक साथ नहीं दी जाएंगी। तो सममात्रिक छंद की पहचान ट्रिक यही है, चार गीत हरी, है ना, चार गीत हरी। तो देखो ये सम की बात है ना, सम की समान मात्रा, कितने चरण, ऐसे मान के चलो चार चरण, चौपाई चार चरण है ना, समान चारों चरणों की मात्रा आपको समान देखने के लिए मिलेंगी इसमें, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया। और चार की गिनती सम में आती है तो चार गीत हरी सममात्रिक से आप लोग रिलेट करके जैसे चाहो वैसे रख सकते हो, जो आप लोगों का दिमाग करे वैसे आप लोग कर सकते हो। आगे बढ़िए, अर्ध सममात्रिक, आधे चरण में मात्राएं समान मिलेंगी। कैसे? पहले में, दूसरे में, तीसरे में और चौथे में, इस टाइप से पहले और तीसरे की मात्रा हो सकता है समान हो, दूसरे और चौथे की मात्रा, यानी आधे चरण की मात्रा समान मिलेंगी, है ना। इसकी अर्धसमते मैंने ट्रिक बनाई है, ऐसे ये ए लिया है, है ना, तो ए बरे लाला दो सौ रुपया है का, ऐसी ट्रिक आप लोग मतलब बना सकते हैं, याद रख सकते हैं। तो देखिए अर्ध सममात्रिक में ए पकड़िए, ए ऐसे करो, है ना, ए कांस्टेंट है, कोई वैल्यू नहीं है, ए बरे बरवे, ए बरे लाला, है ना, दो सौ रुपया है क्या, ये अर्ध सममात्रिक की ट्रिक है। तो देखिए बरबे यानी कि बरे से बरबे याद रखो, बारह सात पर यति मिलेगा आप लोगों को, पहले बारह मिलेंगी फिर सात मात्रा मिलेंगी। लाला से उल्लाला, तो अर्ध सममात्रिक में बरवे आता है, उल्लाला आता है, दोहा आता है, सोठा आता है। आपसे पूछेगा निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध सममात्रिक छंद है, है ना, अर्ध सममात्रिक छंद है, कौन सा मात्रिक छंद है, कौन सा इसमें से सममात्रिक छंद है, कौन सा विषम मात्रिक छंद है, क्वेश्चन यहाँ से भी बन के आ जाता है। तो देखिए बरवे, उल्लाला, दोहा और सोरठा ये अर्ध सममात्रिक, इनके आधे चरण की मात्रा समान मिलेंगे आपको। तो लाला से उल्लाला, दो सौ, दो से दोहा, दोहा, सौ से सोरठा, और ये रुपया है का ये कांस्टेंट हो जाएगा। ए बरे लाला दो सौ रुपया है का अर्ध सममात्रिक छंद की ये ट्रिक है। थोड़ा सा आप लोग समझ के चलिए उल्लाला में क्या होगा, उल्लाला पंद्रह तेरह मात्राएं मिलेंगी, ठीक है ना। अच्छा दोहा में क्या होगा, तेरह ग्यारह मात्राएं, अच्छा तेरह ग्यारह मात्राएं आपको देखने के मिलेंगी, अंत में लघु मात्रा मिलेगी। सोरठा में आपको क्या मिलेगा, ग्यारह तेरह मात्राएं मिलेगी, ग्यारह तेरह, अंत में लघु मात्रा आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, है ना। ये सोरठा की पहचान हो गई। चलो मैं आगे बढ़ता हूँ। सोरठा का उल्टा दोहा, दोहा का उल्टा सोरठा होता है दोस्तों। देखिए विषम मात्रिक में आप लोग थोड़ा सा याद रखिए, विषम, विषम का मतलब होता है अलग, अलग। अब जब कोई चीज़ अलग है तो हम कहेंगे यार कुछ तो अलग है यार, पहले से कुछ तो अलग है, विषम है। तो विषम की ट्रिक बनाई है मैंने कुछ, कुछ से यानी कि कैसे कुंडलिया की तरफ इशारा जाएगा, विषम कुछ तो विषम है भाई, छः से छप्पे की ओर इशारा जाएगा दोस्तों। इनमें पहचान होगी कि इनमें छह पंक्तियां मिलेंगी आप लोगों को देखने के लिए। कितनी पंक्ति मिलेंगी दोस्त, छह पंक्ति देखने को मिलेंगी आप लोगों को। ठीक है भैया, चलो बहुत बढ़िया। देखिए कुछ में से कुंडलिया लीजिए, कुंडलिया, कुंडलिया, कुंडलिया। अब कुंडलिया को कैसे याद रखोगे, ये दोहा और रोला मिलाने से बनता है, है ना। ऐसे मान के चलो एक बच्चा है माँ की गोद में, उसने क्या किया, माँ का कुंडल खींच लिया, माँ कुंडल खींच लिया यानी कुंडल लिया, कुंडल खींच लिया। अब जैसे ही कुंडल खींचेगा खून निकलेंगे, तो माँ फिर कहाँ जाएगी, डॉक्टर के पास जाएगी। कुंडल खींच लिया है ना, कुंडल खींच लिया बालक ने, माँ गई डॉक्टर के पास में, डी आर, यानी इसमें दोहा मिलेगा और रोला मिलेगा। कुंडल खींच लिया। छप्पे, छप्पे को कैसे याद रखोगे, थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ मैं। छप्पे, छप छप करके पानी पी के, किसका, आर ओ का, आर ओ का पानी पी लिया छप छप करके, तो छप छप छप्पे है ना, आर ओ आर ओ छप्पे, तो यानी कि रोला मिलेगा और उल्लाला मिलेगा जब बनेगा छप्पे। तो आपसे पूछ सकता है कुंडलिया किसके मेल से बनता है, ये सारी चीज़ें। कुछ यानी कि कु से कुंडलिया, छह से छप्पे। अब कुंडलिया में डॉक्टर के पास माँ गई थी, छप्पे में मैंने पानी छप छप करके पिया था, है ना। इसमें दोहा और रोला मिलता है। तो पहली दो पंक्ति होती है दोहा की, दोहा की कितनी, पहली दो पंक्ति दोहा, अंतिम चार पंक्ति दोस्त इसमें होती है रोला की। इसकी मैं ट्रिक बता दूंगा आप लोगों को, बहुत जल्दी पकड़ जाओगे भाई इसमें। अच्छा छप्पे की क्या पहचान है, इसमें रोला जो होता है ना पहली चार पंक्तियों में होता है, पहली चार पंक्तियों में रोला होता है और बाद की दो पंक्तियों में उल्लाला होता है। पहली चार पंक्ति में आप लोगों को मिलेंगी ग्यारह तेरह मात्राएं, अंतिम पंक्ति में क्योंकि उल्लाला है तो पंद्रह तेरह मात्राएं आपको देखने के लिए मिल सकती है। पंद्रह से शुरुआत होगी, है ना। और जो कुंडलिया है इसमें दोहा आएगा पहले, पहले आएंगी तेरह ग्यारह मात्राएं, फिर उल्ला, फिर रो, फिर आएगा रोला, है ना, रोला, फिर आएंगी ग्यारह तेरह मात्राएं, अलग हो जाएगा जो का त्यों ही है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है बस। मात्राओं का सभी में चौबीस मात्राएं होती हैं। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ, वर्गीकरण से हम लोग समझ के चलते हैं। और सबसे पहले हम लोग डालेंगे चौपाई। चार गीत हरी सब मात्रिक को पहले कवर कर देते हैं। यही था ना, चार गीत हरी, यानी पहले चौपाई, फिर पढ़ेंगे रोला, फिर गीतिका, फिर हरी गीतिका। पहले सोलह मात्रा वाला, फिर चौबीस मात्रा वाला, फिर छब्बीस मात्रा वाला, फिर पढ़ेंगे अट्ठाईस मात्रा वाला। तो देखिए चौपाई डाल दीजिए। चौपाई के प्रत्येक चरण में आपसे पूछेगा कितनी कितनी मात्राएं होती हैं, सोलह सोलह मात्राएं। उदाहरण यहाँ देख लो आप लोग, देखत भृगुपति वेश कराला, है ना, उठे सकल भय विकल भुवाला, पितु समेत कह कह निज नामा, लगे करण सब दंड प्रणामा। अब यहाँ आप लोग काउंट करो कितनी मात्राएं हैं। ये चौपाई है, इसमें चौपाई है। देखो दे के लिए इसके ऊपर एक मात्रा, दो मात्रा ली, ख के लिए एक मात्रा, तय के लिए एक मात्रा, भृग। अब मैंने आपको बताया था ऋषि की मात्रा जहां भी आएगी उसके लिए एक ही मात्रा लेंगे, तो ऋषि की मात्रा आ गई एक, छोटा उ एक मात्रा, प एक मात्रा, छोटी ई एक मात्रा, वे यानी इसके लिए दो मात्रा, क्योंकि ये एक मात्रा इस टाइप से है। तो मैंने आपको बताया था जब ऐसी मात्रा बनेगी दो मात्रा, छोटे ऊ के लिए एक मात्रा, क के लिए एक मात्रा, रा यहाँ से निकल के आया आ, आ रा, यानी कि दो मात्रा, ला के लिए भी आ आएगा आ, तो इसके लिए भी दो मात्रा आएंगी, याद रखो। मात्रा काउंट करना, सोलह मात्रा मिलेंगी। उठे एक मात्रा ये आई, दो मात्रा ये, एक एक एक, भय के लिए एक यह है ना, विकल्प में वी के लिए क ल एक मात्रा, भू के लिए भी एक मात्रा, आ के लिए भी दो और ला के लिए भी दो मात्रा, यानी टोटल मात्रा सोलह हो गई। सोलह सोलह का पेयर बन गया, आप लोग लगा सकते हैं भाई। ये बन गया यहाँ पे आपका कौन सा चौपाई। गिन लो आप लोग चाहो तो, एक एक की मात्रा गिन लेना आप लोग। पी के लिए एक मात्रा, तू के लिए एक मात्रा, एक दो एक, एक एक एक, ये मात्रा हम पर लिखनी लिखनी आनी चाहिए क्योंकि छोटी मात्रा है तो एक मात्रा लेंगे, ये छोटी मात्रा एक मात्रा लेंगे, बड़ी मात्रा अगर इधर से आ जाएगी तो दो मात्रा लेंगे, है ना। जय के लिए ना, आ की बात आ रही दो मात्रा, आ की बात आ रही दो मात्रा, यहाँ से भी सोलह मात्रा, तो याद रखना इस टाइप से। दूसरा एग्जाम्पल कर लो, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपिस्ती हूँ लोक उजागर, है ना। जय में ए छुपा हुआ एक मात्रा, ये में ए छुपा हुआ एक मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, आ आ गया ये, इसके लिए दो मात्रा लूंगा, ये भी एक मात्रा, ज्ञा दो मात्रा, ज्ञा आ, तो एक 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 दो एक एक, तो इनके लिए सोलह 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 मात्राएं। आप लोग लिख लेना एग्जाम्पल को, ठीक है। इतना आप लोगों के पास भी समय नहीं है, मेरे पास भी समय नहीं है। एग्जाम्पल लिखा हुआ है, मात्रा काउंट कर लो, एक एक की सोलह ही मात्रा बैठेंगी। अब ये देखो ई की मात्रा क्यों दो ली, क्योंकि बड़ी ई की मात्रा थी। जब बड़ी ई की मात्रा है, अगर देखो छोटी ई की मात्रा है तो उसके लिए एक मात्रा ले रहे मात्र। ये लो यानी ओ की बात आ गई अब कि मैंने आपको बताया था दो मात्रा काउंट करेंगे, अगर ये भी आप लोगों को कहीं दिखेगा तो भी दो मात्रा काउंट करेंगे, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल आप लोग अपनी नोटबुक में ये नोट कर लेना। अगला नंबर डाल दो, चार गीत हरी में से रोला।
रोला ग्यारह और तेरह मात्राओं के विराम के साथ चौबीस मात्राएं होती हैं, है ना। आप लोग कहेंगे ग्यारह और तेरह तो सोरठा में भी होती है भाई, बस इसमें लघु गुरु का फेर है, उसमें गुरु, उसमें लघु आ जाता है, इसमें कभी-कभी गुरु देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन ये दोनों ही ऑप्शन आपको कभी एक साथ ऑप्शन में देखने के लिए एक साथ नहीं मिलेंगे भाई, ठीक है ना, क्वेश्चन में देखने के लिए। तो ग्यारह और तेरह मात्राओं का फेर मिलेगा रोला में, है ना, क्यों, क्योंकि मात्राएं कितनी होती हैं चौबीस। रोला में आपसे पूछे कितनी मात्राएं, चौबीस, ग्यारह, तेरह, पहले ग्यारह आएंगी फिर तेरह। देखो लिखा हुआ है यहाँ पर दो मात्रा है, यहाँ जय के लिए एक, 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 ये एक, ये दो, ये एक, काउंट करो कितनी है, दो, चार, छः, दो, आठ और तीन। पहले यहाँ अल्पविराम से पहले ग्यारह मात्राएं हैं। निछावर एक मात्रा, दो मात्रा, एक मात्रा, एक मात्रा, है ना। यहाँ बाद में जोड़ोगे तेरह मात्राएं मिलेंगी, फिर यहाँ ग्यारह मात्राएं मिलेंगी, फिर यहाँ तेरह मात्राएं मिलेंगी, ग्यारह तेरह, ये मात्राएं आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगी, ग्यारह तेरह ग्यारह तेरह, ठीक है ना। तो इस टाइप से रोला आप लोगों को बनता हुआ दिखाई देगा। अगला एग्जाम्पल और कर लो, अगला एग्जाम्पल ये लिखा हुआ है यहाँ पे, लोक लहर लही पवन एक पे एक इति आवत। कभी ऐसा भी हो सकता है कभी आपको विराम बीच में देखने के लिए ना मिले तो आप लोगों को साइड में चौबीस मात्राएं काउंट होकर आ जानी चाहिए। तो लो के लिए दो मात्रा, एक, ल के लिए एक, है के लिए एक, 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 है ना। ए देखने के लिए मिला, मैंने बताया था दो मात्रा मिलेंगी, दो मात्रा, एक मात्रा। अब आई की मात्रा मिली दो मात्रा, एक, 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 ये एक, आ दो मात्रा, व और हलंत, हलंत वाले के लिए या तो दो मात्रा इसके लिए ले लो या फिर इससे पहले वाले के लिए दो मात्रा ले लो, कोई से के लिए भी ले सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात ना है। अगर बाद में कोई हलंत है तो चाहे तो उसके लिए दो मात्रा काउंट कर लो, चाहे अगले वाले के लिए दो मात्रा काउंट कर दो, उससे कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं आएगी। लेकिन मात्राएं कितनी बन रही है, चौबीस मात्रा बन रही है, तो चौबीस मात्रा आप लोग आसानी के साथ में इसे हल कर सकते हो। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। अगला गीतिका जिसके प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं दोस्त, छब्बीस मात्राएं होती हैं, है ना। चौदह बारह, पहले चौदह मात्रा मिलेंगी, फिर बारह मात्रा आपको देखने के लिए मिलेंगी। देखो एग्जाम्पल है, हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए। तो हे में कितनी मात्राएं, दो, है ना। प्र, प्र आधा है, आधा प्र, इस टाइप से देखो प्र आधा आया है पहले, नहीं जी एक मात्रा ही काउंट करूंगा, एक दो मात्रा, आ अंक की बिंदी ऊपर आई दो मात्रा, द दा और ता, ये आप काउंट कर लेना, चौदह ही मात्रा होंगी, ठीक है ना। ग्या ये दो मात्रा, एक मात्रा, एक एक दो, है ना, दो एक एक। अपनी नोटबुक में आप लोग इन मात्रा उनको काउंट करोगे बहुत अच्छा होगा, बहुत ज़्यादा आएगा, है ना। दो मात्रा, आधा है अक्षर, एक ही मात्रा, है ना, आधा है अक्षर, एक ही मात्रा इसके लिए लेंगे। और इससे पहले वाले के लिए हमने दो मात्रा कर दी, क्योंकि जब बीच में आधा अक्षर आता है तो उससे पहले वाले के लिए दो मात्रा, और इस पर खुद बड़ी ई है तो उसके लिए ऑलरेडी दो मात्रा होंगी। दो दो दो, आप कहेंगे दो क्यों आ गए, क्योंकि रे उड़ गई ऊपर, उससे अगर रे उड़ी है तो उससे पहले वाले के लिए दो मात्रा कर देगी वो, है ना। एक दो दो दो, बड़ा हुआ है, एक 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 नहीं दो, क्योंकि से की मात्रा है, बड़ी आई है दो मात्रा, छोटी आई है एक मात्रा, और ये ए आया है तो दो मात्रा, ये छब्बीस मात्रा ही बैठेंगी। खूब अच्छे से काउंट करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और ले लो एक एग्जाम्पल गीतिका का, ऊपर वाला एग्जाम्पल गीतिका का है। यज्ञ रूप प्राभो हमारे भाव निर्मल कीजिए, छोड़ देव छल कपट को मानसिक बल हमें दीजिए। ये काउंट कर लेना आप लोग, नोट कर लो एग्जाम्पल और खूब काउंट करो, है ना। छब्बीस मात्राएं, कभी विराम ना मिले देखने के लिए और लास्ट में छब्बीस का योग मिल जाए। अभी देखिए यहाँ पे यति गति कुछ नहीं है ना, तो अगर ऐसी कंडीशन कभी नहीं मिलती है तो आप लोग लास्ट में देखिए जोड़ के कि इधर साइड कितनी मात्रा बैठ रही है, छब्बीस बैठ रही है तो आप लोग लगा दीजिए कौन सा है भाई, तो छब्बीस पे तो भैया गीतिका ही होता है। अगला डाल दीजिए हरि गीतिका, जो कि एक सममात्रिक छंद है, चार गीत हरि, है ना, चौपाई से शुरुआत हुई है। प्रत्येक चरण में आपको अट्ठाईस मात्रा देखने के लिए मिलेंगी, पहले सोलह फिर बारह का विराम आपको देखने के लिए मिलेगा। सोलह बारह के साथ अट्ठाईस मातिका मात्राएं आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगी। एग्जाम्पल देखो, संसार की समर स्थली में धीरता धारण करो, है ना, चलते हुए निज इष्ट पथ पर संकटों से मत डरो, जीते हुए भी मृतक समझकर न केवल दिन भरो, वरवीर बनकर आप अपनी विघ्न बाधाएं हरो। तो देख सकते हो संसार की समर स्थली में धीरता धारण करो, है ना। अंक की बिंदी आई है, दो मात्रा लूंगा, दो दो एक दो एक एक, है ना। और अब देखो रे के लिए दो मात्रा क्यों, क्योंकि आधा अक्षर है, उससे पहले वाले के लिए दो मात्रा कर देगा, थ के लिए एक मात्रा, ली के लिए दो मात्रा, मैं के लिए दो मात्रा, ठीक है ना। धीरता, और धीरता में भी धी बड़ी आई है, दो मात्रा, एक दो दो एक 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 और दो, अट्ठाईस मात्रा बैठेंगे। आप लोग खूब अच्छे से काउंट कर लो भाई, स्टार मार्क कर दिया मैंने, उपयोगी क्वेश्चन है। आप लोग मात्रा काउंट करें तो यहाँ लास्ट वाला पॉइंट देखें कितनी मात्रा बैठ रही है, अट्ठाईस बैठ रही हैं। कौन सा होगा, ये हरि गीतिका ही होगा, याद रखो। आगे, प्रभु गोद जिसकी वह यशोमति दे रही हरिमान है, गोपाल बैठ आधुनिक रथ पर सहित सम्मान है। हंकी बिंदी आई है, दो मात्रा लेंगे, ठीक है ना। ये बड़ी आई की मात्रा आई है, ये वाली दो मात्रा, ये एक ही मात्रा आई है तो दो मात्रा काउंट करेंगे, छोटी की मात्रा है तो एक मात्रा काउंट करेंगे, बड़ी की मात्रा है तो दो मात्रा काउंट करेंगे। अब ये यहाँ पे आधा अक्षर आया, इससे पहले वाले के लिए दो मात्रा आ जाएंगी। आप लोग काउंट करेंगे अट्ठाईस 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 अट्ठाईस, काउंट कर लेना, आराम से काउंट करना। है के लिए दो मात्रा आएंगी क्योंकि अंक की बिंदी है, इसके लिए भी दो मात्रा आएंगी, अंक की बिंदी है, तो आप लोग आराम से काउंट करो। इस, इसको एग्जाम्पल को लिखो, मात्रा काउंट करनी सीखो। अट्ठाईस मात्रा यदि आती है तो हरि गीतिका का एग्जाम्पल होता है। अगला डाल दो दोस्त, अर्धसममात्रिक छंद। अर्धसममात्रिक, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, यूपी पुलिस यहाँ छाया रहा है अर्धसममात्रिक में। इसमें देखो आधा सम कैसे मिलेगा, है ना। पहला तीसरा समान, दूसरा चौथा समान, ठीक है ना। पहला तीसरा तेरह तेरह, दूसरा चौथा ग्यारह ग्यारह, ऐसी कंडीशन किसमें जाती है? अर्धसम, आधा चरण समान मिलेगा आप लोगों को, ठीक है ना। अच्छा, अर्धसम मात्रिक में मैंने आप लोगों को बताया था ए बरे लाला, ए बरे लाला दो सौ रुपया है का, तो ए बरे बरवे लाला उल्लाला, वहाँ पे ट्रिक थी दो सौ यानी कि दोहा सौ रुपया है का, सौ से सौ अठा, तो ये आप लोग ट्रिक गुनगुना लेना, वो याद रहेगा। सबसे पहला नंबर दोस्त दोहा का ही लेते हैं। दोहा जिसमें पहले तथा तृतीय चरण में कितनी मात्रा होती? तेरह तेरह, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं दोस्त, आप लोग ये याद रखिएगा, ठीक है ना। उदाहरण देख लो, उदाहरण रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गयो ना उबरे मोती मानस चून। आप लोग काउंट करोगे मात्रा, मैं अब काउंट नहीं करूंगा, ठीक है ना। फिर भी एक आध में मैं आप लोग को बता दूंगा। रे के लिए एक मात्रा, ही के लिए एक मात्रा छोटी है, मैं के लिए एक मात्रा, इसके लिए एक मात्रा, पा दो मात्रा, नी दो मात्रा क्योंकि बड़ी आई है, है ना, रा दो मात्रा, छोटी आई है एक मात्रा करूंगा। ये ए आया है तो मैंने बताया था दो मात्रा लेनी है, है ना। आप लोग काउंट करोगे तो ये तेरह बैठेंगी, ये ग्यारह बैठेंगी, ये तेरह बैठेंगी, ये ग्यारह बैठेंगी, और जब तेरह ग्यारह बैठेंगी तो कौन सा एग्जाम्पल बनेगा? दोहा का एग्जाम्पल बनेगा। और दोहा खुद कहता है कि मुझ में तेरह मात्राएं, देखो दोहा ये लिखा हा तेरह, देखो ये दोहा में लिखा हुआ है खुद ही, ये तेरह मात्रा छप रही है इसमें कि पहले और तीसरे चरण में तेरह मात्राएं आएंगी मुझ में। चलो आगे बढ़े। बड़ा भया तो क्या भया, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को साया नहीं, फल लागे अति दूर। तो इसके लिए आराम से कर सकते हो। बै के लिए एक मात्रा, डा दो मात्रा, है ना, भया ये और या के लिए दो मात्रा आएंगी, दो मात्रा, तो दो मात्रा, क्या आधे अक्षर के लिए कोई मात्रा नहीं, तो इसके लिए दो ही मात्रा आएंगी बस। भया ये और दो मात्रा इसके लिए काउंट करो, तीन तीन छः दो आठ, आठ दो दस, दस तीन कितनी हुई तेरह, तेरह मात्रा आ गई, या लास्ट में ग्यारह मात्रा मिलेंगी, तेरह ग्यारह मिलती हैं किसमें? दोहा में। क्लियर हो गया दोहा भी। आगे सोरठा की लाइन, पहले व तीसरे चरण में तुक ध्वनियां मिलती हैं, पहले व तीसरे चरण में तुक ध्वनियां मिलती हैं। और कोई ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट जानकारी आ, मतलब इसके बारे में भाई आप लोगों को रखनी भी नहीं है, या तो रोला ही ऑप्शन में मिलेगा या फिर यही मिलेगा आप लोगों को। देखो सोरठा, इसमें सोरठा में होता क्या है, पहले व तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, तेरह तेरह किस में होती हैं? दोहे में। और दूसरे व चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं आपकी सोरठा में। मतलब री मनुहार चुपके लगावे चूर मो, बिन मतलब मनुहार राव न पावे राजिया। तो ये आप लोग मात्रा काउंट कर लो, ये मात्रा इतने, यानी कि अल्प विराम से पहले वाली ग्यारह मात्राएं होंगी, इसके बाद वाली जो मात्राएं होंगी तेरह मात्राएं होंगी, यहाँ ग्यारह मिलेंगी, यहाँ तेरह मिलेंगी, यहाँ ग्यारह मिलेंगी, यहाँ तेरह मिलेंगी। आराम से काउंट कर लो, है ना, वर्ड को लिख के, है ना, और ध्यान से इसमें कितनी मात्राएं हैं, किसमें कितनी मात्राएं हैं। आगे अकल अतुल अविकार, अज अनादि अविगत अखल, अमल अतीव उदार बंदो, शिव पद युग कमल। तो देखो इसमें ग्यारह मात्राएं होंगी, काउंट करना आप लोग। इसमें तेरह मात्राएं होंगी, काउंट करना है। ग्यारह तेरह ग्यारह तेरह का जो पेयर है वो बनता है या तो रोला में या फिर सोरठा में, याद रखना, ठीक ना। चलो जी, अ बरे लाला, तो बरवे डाल दो जी अगला जी। अब बरवे बारह सात पे यति मिलेगा, बरवे बारह सात है ना, याद रखो बारह सात पर यति मिलेगा, पहले बारह फिर सात फिर बारह फिर सात ऐसे मिलेंगी, है ना। आगे प्रमुख कृति तुलसीदास की वरवे रामायण तथा रहीम रचित वरवे नायिका भेद, ये वरवे में ही जो रची गई है, याद रखना वरवे में ही रची गई है उनके द्वारा। अब वरवे बारह सात मिलेंगी। अवधि शिला का उस पर था गुरु भार, तो देखो पहले एक दो तीन चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह, पहले कितनी मिली बारह, फिर चार और तीन सात, बारह सात आते ही कौन सा हो जाएगा, बरवे हो जाएगा दोस्त, याद रखना। एक दो तीन चार दो छः सात आठ दो दस दो बारह, बारह यहाँ से आ गई, दो दो चार और तीन सात, यहाँ से सात आ गई, बारह सात मिल गया जी, बरवे है। आगे दूसरा भी देख लो, इसमें भी कितने मिल, मिलेंगी आपको, बारह सात मिलेंगी, और जब बारह सात मिल जाएंगी तो बारहवें हो जाएगा। काउंट कर सकते हो नोटबुक में अपना, लिखिए एग्जाम्पल को आराम के साथ में और खूब अच्छे से चेक करके देखिए। अगला नंबर डाल दो उल्लाला, उल्लाला उल्लाला यानी कि ज़्यादा मात्राएं मिलेंगी, बड़ा सा लाला है तो पंद्रह तेरह पंद्रह तेरह, ऊ लाला पंद्रह साल को लाला, ऐसे याद रख लो। अब उदाहरण से डालो पंद्रह सात, सॉरी पंद्रह तेरह पे यति आपको मिलेगा, कभी कभी तेरह तेरह पे भी मिल जाएगा, तेरह तेरह पर भी कभी कभी तेरह तेरह मिलेंगी, तेरह पहले वाले में तेरह दूसरे वाले में, तो भी याद रखना। और ये कभी भानु के अनुसार प्रत्येक चरण में तेरह मात्राएं होती हैं उल्लाला में, कभी भानु के अनुसार तेरह तेरह मात्राएं माना उसने, ठीक ना। चलो जी, निर्मल मति मन में सदा उठता यही उद्गार है, सुगति स्वर्ग अपवर्ग का गुरु प्रसाद ही द्वार है। तो निर्मल में देखो दो मात्रा, रे आ उड़ रही थी ऊपर, उसके लिए दो मात्रा हो गई, एक एक, मती यानी कि एक मात्रा और ती के लिए एक, एक एक, मैं के लिए दो मात्रा, सदा के लिए एक और दो, ठीक है ना, एक एक, ता के लिए दो मात्रा, यह मैं ये एक एक मात्रा, ये उद्गार आधा अक्षर आया उससे पहले वाले के लिए दो मात्रा कर देगा, गा के लिए दो मात्रा, रे और है के लिए भी दो मात्रा। आप लोग काउंट कर लेना, पहले पंद्रह फिर तेरह फिर पंद्रह फिर तेरह आप लोग को मिलेंगी, पंद्रह तेरह यदि मिल जाती हैं तो उल्लाला उस, उसमें दोस्त हो जाएगा। हे शरणदायिनी देवी, है ना, तू करती सब त्राण है, तू मातृभूमि संतान हमें, तू जननी तू प्राण है। तो पहले आप लोग काउंट करोगे तो यहाँ पंद्रह मात्राएं हैं, फिर यहाँ काउंट करोगे तो यहाँ तेरह मात्राएं होंगी, गिन देता हूँ, दो तीन पाँच दो सात सात दो नौ नौ दो ग्यारह, इसमें तो मात्रा ग्यारह रहेगी भाई।
जबकि आती कितनी है? पंद्रह तेरह। चलो कोई लेटर छूट गया होगा मुझ मुझ पे से। अब मैं पीछे देखता हूँ, दो तीन दो पाँच दो सात सात और दो नौ और एक दस ग्यारह दो तेरह। इसमें तेरह ठीक है, इसमें कुछ मुझ पे से छूट गया है। इसमें यहाँ लग लेना हम सब त्राण है, तो हम सब अब तेरह हो जाएंगी। कुछ टाइपिंग में मिस्टेक हो गई होगी मुझसे, लिखने में कोई गलती या फिर कोई वर्ड छोड़ दिया है, ठीक है ना। पंद्रह तेरह ही बनेंगे, पंद्रह तेरह बनते तो वो लाला ही होता है। अगला डाल दीजिए विषम मात्रिक छंद। मैं जल्दी जल्दी आप लोगों को कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। विषम मात्रिक, ये विषम, विषम की ट्रिक मैंने आपको याद कराई थी कुछ, यानी कु से कुंडलिया, है ना, है ना, कुंडलिया और छः से छप्पे। अब कुंडल खींच लिया तो डॉक्टर के पास गई थी डी आर, है ना। ये केवल आप लोगों को पकड़ना है, केवल आप लोगों को क्या पकड़ना है मैं आप लोगों को बता के चल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट लाइन है ये। कुंडलिया में आप लोगों को शुरुआत से कुछ चेक नहीं करना, या आप लोगों को छप्पे में शुरुआत से कुछ भी चेक नहीं करना। शुरुआत में तो छेड़ना ही ना, या आप लोगों की शुरू में दो हैं या चार हैं, कुछ नहीं, गलत ही मानना है। बस आप लोगों को छः चरण देखने की, छः तो चरण आए हैं बिल्कुल आगे जी, है ना। और कुंडलिया में डी प्लस आर से मिलकर बनता है, तो आप लास्ट वाले में चेक करिए रोला की पंक्ति किसमें है। रोला की पंक्ति क्या कहती है? रोला की पंक्ति कहती है ग्यारह और तेरह अंतिम पंक्ति में ग्यारह और तेरह मात्राएं होंगी। जिसमें ग्यारह तेरह मात्राएं होंगी वो कुंडलिया होगा, अगर छः लाइन का है तो। तो मैं लास्ट लाइन पर ही चलता हूँ, बस लास्ट ही चेक करना है आप लोगों को, है ना। इतना समय नहीं होता कि भी सभी के आप लोग लाइन चेक करोगे। तो दो, दो चार, दो छः, दो आठ, आठ तीन ग्यारह, तो ग्यारह आ गई भाई यहाँ पे बिल्कुल, है ना। तीन दो पाँच दो सात दो नौ दो ग्यारह दो तेरह, ग्यारह तेरह आ गई। ये बन गया यहाँ पे रोला। और ये रोला किस में आता है दोस्त? रोला लास्ट में आता है डी प्लस आर, यानी डॉक्टर के पास गई थी मम्मी, कुंडलिया, कुंडल खींच लिया था रोला। तो ये किसका एग्जाम्पल है दोस्त? कुंडलिया का एग्जाम्पल है। तो केवल लास्ट में चेक करना है, छः पंक्ति अगर चेक करोगे छः की छः तो मारे जाओगे दोस्त। तो ये ट्रिक आप लोगों को दी है मैंने शॉर्ट कि ऐसा आप लोगों को करना है, ठीक है ना। चलो जी, कुंडलिया का आप लोगों का काम हो गया तमाम। अब लास्ट पॉइंट बचा हुआ भाई इसमें छप्पे, इस छप्पे को और देख लो एक बारी। ये जो छप्पे है किस किस से मिलकर बना हुआ है? इसमें रोला है, पहली चार पंक्ति, अंतिम दो पंक्ति उल्लाला है। छप्पे आर ओ, आर ओ का पानी पी लिया छप छप करके। तो आप लोगों को पूरा छः लाइन का चेक नहीं करना है, केवल अंतिम पद चेक करो, क्योंकि अंतिम पद है उल्लाला, और उल्लाला की पहचान है कि पंद्रह तेरह मात्राएं मिलेंगी। अगर अंतिम पद में ऐसा है और छः पंक्ति का आपको चरण दिया हुआ है, है ना, तो आप लोग केवल अंतिम पंक्ति चेक कर लो। ये दो आई, ये तीन पाँच, पाँच तीन आठ, दो दस, ठीक है ना। आगे दस तीन तेरह, दो पंद्रह, ये मिल गई जी पंद्रह है इसमें। ये छः दो आठ, आठ तीन ग्यारह, दो तेरह, पंद्रह तेरह, केवल अंतिम चेक करो, है ना। कुंडलिया में डी आर चेक, अंतिम पद रोला होना चाहिए, है ना। छप्पे में आर ओ चेक, यानी कि अंतिम पद उलाला होना चाहिए। इतना ज़्यादा नहीं, केवल अंतिम पद चेक करो, छह लाइन हो अंतिम पद चेक कर लो, बस इसी से आप लोगों को उत्तर आपका मिल जाएगा और छप्पे हो जाएगा। तो ये मात्रिक यहीं पे समाप्त हो गई ये वीडियो, और मैं अगली वीडियो आप लोगों के लिए कोशिश करूंगा वार्णिक छंद से ला सकूं। जय हिंद, वंदे मातरम।